क्या नाम हूँ आपका विकास कहां से आ रहे थे आप काठमांडो से जाना कहां है आपके साथ क्या घटना हुई रास्ते में और इधर कहां से पहुंच गए आप क्या आपके साथ आप क्यूं जा रहे थे कलकुता अप्रेशन होने वाला था कितना पैसा आपके जिम में था ले जाइए पीख है बेरिया बस स्टेंड आपने देखा इस सक्स के साथ क्या घटना हुई है अब मैं आपको इसके घर पर फौन किया था हूं अभी कुछ दिर पहले मैंने इसको यह होस में नहीं था जब यह यहां पर आया है रोड पर गिर गया था इतना नसे की मतलब जिस बेक्ती ने भी इसको पानी में कुछ मिला के पिला दिया यह होस में नहीं था आपने और यह पन्यान इसकी पूरी तरह से फटी हुई थी रोड पर चलते हुए मुहे के मतलब मुवर गिर गिर गिया सामने हम लोग मेरे घर के सामने की यह बात है ग्रामिन आये इसको उठाए और इसने अपना घर का नंबर दिया उस टेम ये सोचाले की तरब गया था मैंने इसके घर पे बात किया इसके घर के इसकी मां का जो इसने कहा कि मेरी मां की हालत सिरियस है ये सत्त है इसकी मां का ओप्रेशन होने जा रहा था अलत सिरियस था और इसके साथ इधर नसा वाली घटना हुई और कुद्रत ने इसके साथ यू कहें के जैसे फिल्मों में हम लोग देखने को मिलता है के एक ही साथ कई घटना घट जाती है उस बेक्ती के साथ ठीक इसी तरीके से इस बेक्ती के साथ भी वही घटना घटी है इधर इसको नसया खिला के इसके सारे एक हलमान जी का लॉकिट था इसके गले में अंगूठी थी तीन हजार रुपया था कपड़ा लगता मुबायल सभी चीज इसका छीन लिया गया और उधर उसने क्या कहते हैं कुद्रत ने इसके साथ इतनी बड़ी बे इंसाफी की कि इसकी माता को अस्पताल में छीन लिया यानि कि उसकी मिर्तू हो गई और मिर्तू हो गई इलाज के बिना क्यूंकि अपने देस में डॉक्तर नहीं है अब अपने देस में कसाईयों का राज है मैं कहता हूँ तो बहुत सारे बेक्तियों को बड़ी मिर्ची लगती है लेकिन हकीगत यही है बास्तविक यही है कि इसकी मा का ओप्रेशन नहीं किया डॉक्टर ने क्योंकि यह बेक्ति टैम पे वहां नहीं पहुँच पाया दो दिन से इधर ही टपला खा रहा था नसे की हालत में और ओप्रेशन नहीं हुआ सही टैम के उपर और इसकी मा अस्पताल में दम तोड़ दी समझ सकते हैं कि हम लोग किस तरीके की देश में सिस्टम चल रहा है कि कोई गरीब आदमी के पास पैसा नहीं है तो उस बेक्ती का हमारे देश में अब इलाज नहीं हो सकता है वो मर जाएगा जिसका जीता जाकता उधारनी इस सक्स का है हमने इसको नहीं बताया है कि आपकी मा स्वर्गबास हो गई है क्योंकि एक तो ये बेक्ती नसे की हालत में अपने होस में नहीं था वैसे में इसको बोलना के आपकी मा नहीं रही इस दुनिया में आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इस सक्स के साथ एक पहाड सा गिर्या है इसके उपर और मैं अभी आपने देखा कि मैं अपनी गाड़ी से इसको दर्भंगा भेजा हूं दर्भंगा से इसको बस पकड़ाएंगे मजपरपुर के लिए और मजपरपुर से ये जाएगा कॉलकता गंगा सागर जो समुंदरी टट पे है काफी दूर है तो ये हम लोग समझ सकते हैं कि वहाँ पे ऐसे बिक्ती के साथ और क्या हमारे देश का एक सिस्टम सा चल गया है कि गरीब आदमी का इलाज नहीं अब डॉक्टर कर सकते हैं हमारी सरकारी बिवस्थाएं सारी खोखली है जूटी है फरोड है क्योंकि सरकार सिरफ प्राइवेट करन के उपर ध्यान दे रही है और प्राइवेट का मतलब यही है कि आपके पास पैसा है तो आप जाएं वरन प्रसासन तक उसका अंतिम संसकार करने से वहां मना कर दिया है यह भी एक दुरभाग की बात है कि प्रसासन भी उसकी लास को लेने से मना कर दिया और उसके चाचा ने भी कहा है कि यह सक्स आएगा तब उसको चाचा को नहीं पता कि इस सक्स के साथ क्या घटना हुई है सिर जाल रहा है क्या ज्यादा कहूं जैहिंद अगर आप चाहते हैं गरीब हरबंचीत इंसान के वाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बढ़न दोबार ना बोलें देखते रहें बहुत नलते न्यूज